दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इंडिया में 5G तो लॉन्च होने वाला है और ऐसे में हम लोग ये 5G फ़ोन चाहते हैं और ऊपर से हम लोग का बजट भी काफ़ी अक्सर कम ही रहता है। तो हम लोग चाहते हैं कि यहाँ पे एक कम बजट में एक अच्छा 5G phone मिल जाए, तो लावा लेकर के आ गया Lava Blaze 5G। और देखना ये कि क्या ये आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से फिट बैठता है कि नहीं। और लावा ने एक और फ़ोन लॉन्च किया था वो भी सेम बजट में, जो कि है Lava Blaze Pro 4G। और आज की इस वीडियो में हम इन दोनों के बीच में कंपेयर करेंगे और जानेंगे कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा फ़ोन सही रहने वाला है। हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके यहाँ पे कुछ इंटरनल फीचर, जैसे कि हो गया इसका डिस्प्ले। तो दोनों ही फोन्स में आपको जो डिस्प्ले मिलता है एग्जैक्ट सेम देखने को मिल जाता है, 6.5 इंचेस का H D plus I P S L C D आपको पैनल मिल जाता है और 90 हर्ट्ज का एक हायर स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको जो I P S L C D panel मिलता है और जो एमोलेड में जो डिफरेंस है वो तो आप लोग देख ही पा रहे हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पे कंटेंट वॉच करते हैं तो उसमें जो कलर्स आएंगे काफ़ी हद तक कि आपको नेचुरल से देखने को मिलते हैं। ऊपर से आपको दोनों ही फोन्स में एच डी प्लस वाला आपको यहाँ पे जो पैनल है वो आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे क्वालिटी वाइज भी मैं आपको इतना अच्छा मैं नहीं कहूँगा, तो यहाँ पे कंटेंट वॉच के लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी जो नॉर्मल जो काम होते हैं जैसे कॉलिंग हो गया, इन सब के लिए तो सही रहने वाला है। बाकी आपको 90 हर्ट्ज का एक हायर स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाता है, जो जिसके थ्रू आपको स्मूथनेस काफ़ी सही मिल जाएगी, चाहे तो वो गेमिंग हो चाहे तो यहाँ पे ऐप ओपन क्लोज हो, सभी में आपको यहाँ पे काफ़ी मजा आने वाला है। इसके बाद जो ब्राइटनेस है वो यहाँ पे ऑफिशियली तो नहीं बताया गया है, लेकिन इस वाले प्राइस रेट में जनरली यहाँ पे 400 से लेकर 500 नीच तक की मिलती है, जो कि कंपैरिजन तो आप लोग देख ही पा रहे हैं। तो अगर आप लोग बाहर जाते हैं, अगर सनलाइट प्रेजेंट है तो उसमें आपको डिस्प्ले बहुत अच्छे से तो विजिबल नहीं रहेगा, लेकिन हल्का हल्का आपको दिखाई देगा। तो अगर आपको फोटोज़ कैप्चर करनी है, वीडियो शूट करना है, तो उसमें आपको थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन नॉर्मल काम में जैसे कॉलिंग हो गया, मैसेज हो गया, उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो डिस्प्ले जो है वो नॉर्मल सा है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन 90 हर्ट्ज का हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, तो इसलिए मैं कहूँगा कि अबव एवरेज डिस्प्ले है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए चिपसेट की, तो आपको लावा में जो blaze 5G है इसमें आपको मीडियाटेक की तरफ से आने वाली डायमेंसिटी 700 मिल जाती है, जो कि 7 एन एम पे बेस्ड है। बाकी अंततः स्कोर आपको कुछ 3.5 लाख के करीब करीब देखने को मिल जाएंगे। तो प्राइस को देखते हुए जो परफॉर्मेंस है वो आपको इसमें काफ़ी कमाल की देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर यहाँ पे इसके फोर जी वाले अगर वेरिएंट की बात करें तो उसमें आपको हीलियो जी थर्टी सेवन मिलता है, जो कि ट्वेल्व एन एम पे बेस्ड है। बाकी इसके अंततः स्कोर आपको यहाँ पे कुछ 1,10,000 के आसपास देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो आपको Lava Blaze 5G में बहुत ही ज़्यादा कमाल की देखने को मिलेगी। इसके बाद ये सेवन एन एम पे बेस्ड है, तो यहाँ पे नैनोमीटर देखिए जितने कम होते हैं हमको बैटरी का बैकअप उतना ही ज़्यादा देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली हर एक मामले में Lava Blaze 5G काफ़ी आगे निकल जाता है चिपसेट में भी। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए सॉफ्टवेयर की, तो दोनों ही लावा के फ़ोन है, आपको कंप्लीट स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिल जाएगा और काफ़ी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है, एंड्रॉइड 12 पे बेस्ड है। इसके बाद यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड जो होता है उसमें हमको ब्लोटवेयर यानी कि जो प्री इंस्टॉल जो ऐप्स होती हैं वो आपको काफ़ी कम देखने को मिलेंगी और मिलती भी नहीं है, और लावा जैसे फोन्स में तो आपको नहीं मिलेंगी, तो उसमें आपका एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ रहने वाला है। और प्लस यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड काफ़ी स्मूथ भी काम करता है, हैंगिंग मतलब जो हैंगिंग जो प्रॉब्लम होती है वो नहीं होती है इसमें। और प्लस लेकिन यहाँ पे आपको एक जगह इशू हो सकता है, वो है इसका कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शंस। उसके लिए आपको प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी जो ऐप्स होती है वो आपको इंस्टॉल करनी पड़ेंगी, क्योंकि स्टॉक एंड्रॉइड में इतने कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शंस नहीं होते हैं। इसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पे बैटरी की, तो आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है दोनों ही फोन्स में, तो बैटरी का बैकअप आपको अच्छा मिलेगा। बाकी यहाँ पे चार्जर जो है वो आपको दोनों में 10 वाट का ही मिलता है। हालांकि जो 5G वाला जो लावा ब्लेज है इसमें ऑफिशियली तो नहीं बताया गया, लेकिन फिर भी ये मेरा अंदाजा है, वो इसलिए मैं यहाँ पे कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ये जो आप बेसिकली जो इमेज जो देख पा रहे हैं इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि ढाई घंटे तक की यहाँ पे जो चार्जिंग टाइम लगेगा। तो उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि हाँ 10 वाट का ही चार्जर होगा। बाकी जो 4G वाला फ़ोन है इसमें आपको 10 वाट का ही चार्जर मिलता है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे दोनों ही फ़ोन में आपको USB type C वाली पोर्ट मिलती है। तो यहाँ पे ये बेसिकली यहाँ पे फ़ोन को काफ़ी जल्दी चार्ज करती है compare to micro USB port. तो यहाँ पे भी काम काफ़ी सही किया गया है। प्लस यहाँ पे बैटरी का बैकअप जो है वो आपको 5G वाला जो है उसी में ही आपको अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि सेवन एन एम वाला प्रोसेसर लगा हुआ है और जो 4G वाला है इसमें ट्वेल्व एन एम वाला है, तो ज़मीन आसमान का अंतर तो है ही है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो आपको बैटरी का बैकअप भी आपको Lava Blaze 5G में ही अच्छा देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए सिक्योरिटी की, तो आपको दोनों ही फोन में फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है और साइड माउंट यानी कि पावर बटन के ऊपर फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे कैमरास की बात की जाए तो आपको यहाँ पे दोनों ही फोन में फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है और बाकी के दो दो जो मेगापिक्सल लेंसेज होते हैं वो यूजलेस होते हैं, खाली लुक एंड डिजाइन में खाली काम आते हैं। वीडियो शूट की बात की जाए तो यहाँ पे जो 5G वाला जो है इसमें अगेन यहाँ पे 2K तक की वीडियो शूट करने का रेजोल्यूशन दे रखा हुआ है और 4G वाले में हमको सिर्फ सिर्फ फुल एचडी तक ही मिलता है। सेल्फी की बात की जाए तो आपको दोनों में आठ आठ मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। तो यहाँ पे मैं आपसे यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि आपको प्राइस के हिसाब से जो आ, कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी, क्योंकि लावा के फ़ोन यहाँ पे मैंने भी देखे हैं, यहाँ पे जो कैमरा जो होता है वो काफ़ी सही परफॉर्म करता है। हालांकि जो स्टॉक एंड्रॉइड जो होते हैं, जो मतलब जिन फ़ोन में स्टॉक स्टॉक एंड्रॉइड होता है वो यहाँ पे जब आप लोग फोटो जब आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसमें थोड़ा सा डिले करते जरूर है, लेकिन जो प्रोसेसिंग देने के बाद यहाँ पे ये जो आपको रिजल्ट जो प्रोवाइड करते हैं काफ़ी सही प्रोवाइड करते हैं। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे जो लावा ब्लेज में मतलब दोनों ही फ़ोन में कैमरा तो लगभग सिमिलर सही है, तो आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी प्राइस को देखते हुए, आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट ना कीजिएगा। बाकी जो डायनेमिक रेंज है वो आपको एवरेज सी देखने को मिलती है, डिटेल्स आपको इसमें अच्छी देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद जहाँ पे वीडियोग्राफी होगी वो भी आपकी ठीक ठाक से एक्सपीरियंस रहने वाला है, तो उसमें आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। इसके बाद यहाँ पे बात की जाए कुछ यहाँ पे एक्सटर्नल फीचर, जैसे कि यहाँ पे इसकी जो बिल्ड क्वालिटी हो गई तो वो भी यहाँ पे काफ़ी सॉलिड है, आपको दोनों ही फोन्स में कंप्लीट ग्लास बैक मिल जाता है, जो कि इस वाले प्राइस रेट में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो फ्रेम्स है वो आपको प्लास्टिक के ही देखने को मिलेंगे और जो लुक एंड डिजाइन है दोनों ही फोन्स का बहुत ज़्यादा मुझे कमाल का लग रहा है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए वेरिएंट और रेट की, तो दोनों ही फोन यहाँ पे सिंगल वेरिएंट में लॉन्च किया गया। अगेन यहाँ पे जो 5G वाला जो वेरिएंट है इसमें यहाँ पे एक अच्छा काम किया गया है। चार जीबी की रैम तो दी गई है, लेकिन यहाँ पे जो इंटरनल स्टोरेज है एक सौ अट्ठाईस जीबी की दी गई है, तो आपको इंटरनल स्टोरेज में कोई भी इशू नहीं आएगा कि इंटरनल स्टोरेज भर गई है ऐसा कुछ। तो बाकी यहाँ पे जो 4G वाला वेरिएंट है उसमें सिक्सटी फोर जीबी की ही इंटरनल स्टोरेज है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए ऑनेस्ट ओपिनियन की, तो यहाँ पे डेफिनेटली जो 5G वाला जो फोन है वो काफ़ी कमाल का है। आपको इसमें जो प्रोसेसर है वो आपको काफ़ी कमाल का मिल जाता है, डायमेंसिटी आपको सेवन हंड्रेड मिल जाता है और यहाँ पे ये फाइव जी बी फोन बन जाता है और यहाँ पे आपको आठ फाइव जी के बैंड्स मिल जाते हैं। तो डेफिनेटली ये फोन काफ़ी सही है 5G के मामले में भी, और कैमरा भी मुझे इसका अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पे आपको टू के तक की वीडियो शूट करने का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी तो कैमरा प्राइस के हिसाब से ठीक रहने वाला है, लेकिन बहुत ज़्यादा आप लोग एक्सपेक्टेशन ना रखिएगा क्योंकि इस वाले प्राइस रेट में जनरली कैमरे इतने अच्छे नहीं होते हैं। और एक और चीज़ जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं की है वो इसकी बैटरी, वो भी डेफिनेटली आपको Lava Blaze 5G में ही अच्छी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से जो Lava Blaze 5G phone है काफ़ी सही है, बस खाली इसमें डिस्प्ले जो है वो एच डी प्लस वाला है। अगर फुल एच डी होता तो थोड़ा सा कंटेंट वॉचिंग के लिए अच्छा होता, लेकिन फिर भी हाँ, प्राइस को देखते हुए आपको 5G मिल रहा है, 8 5G के बैंड्स मिल जाते हैं, प्रोसेसर काफ़ी सही मिल जाता है, कैमरा भी अच्छा है, बाकी लुक एंड डिज़ाइन भी अच्छा मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से ये एक ओवरऑल यहाँ पे कंप्लीट पैकेज लेकर के आता है। आप डेफिनेटली यहाँ पे दस हज़ार, दस हज़ार वाली प्राइस रेट में इसकी तरफ जा सकते हैं। बाकी 4G वाले फ़ोन को आप लोग स्किप कीजिए, 5G वाला फ़ोन आपके लिए काफ़ी सही रहने वाला है। तो I hope कि मैंने यहाँ पे आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं। तो आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।